तो फ्रेंड्स, आज हम लोग आपको बताने वाले हैं कि आप कम खर्च में ट्रेनिंग के जो सर्टिफिकेट्स होते हैं वो आप कैसे लोगे, क्योंकि बहुत सारी ऐसी जॉब होती है जहां पे आप रेफरेंस सबमिट नहीं करोगे, यानी कि आप जहां से ट्रेनिंग किए हो उसके सर्टिफिकेट्स को सबमिट नहीं करोगे तब तक आपका सिलेक्शन नहीं होता है, आपका रिजेक्शन हो सकता है। तो इसलिए मैं आपको बताने वाला हूं कि कम खर्च में आप ट्रेनिंग तो करते ही हो, साथ में जो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा वो ISO certified मिलेगा, यानी कि ऑल ओवर इंडिया में उसका वैलिड है, आप कहीं भी उसको शो करते हो तो उसका आपको वैल्यू मिलेगा। तो मकसद आपका सिर्फ यहाँ पे Training Certificates लेना नहीं होना चाहिए, आपको कोर्स तो करनी पड़ेगी, सीखना पड़ेगा आपको चीजों को। हम लोग देखते हैं कि हम लोग के पास क्लास 10 का, क्लास 9 का सर्टिफिकेट्स है, उसके बाद हम लोग के पास डिप्लोमा हो गई, इंजीनियरिंग का भी सर्टिफिकेट्स हमारे पास है, फिर भी हमें जॉब नहीं मिल रही है, फिर भी हमारे करियर में हमको ग्रोथ नहीं मिल रहा है। तो प्रॉब्लम कहाँ पे है? प्रॉब्लम क्या हमारे अंदर है? जी हाँ, हमारे अंदर है, क्योंकि हमारे पास वो स्किल्स नहीं है जो अभी के कंपनी को चाहिए। हम लोग सोचते हैं कि हमारे पास सर्टिफिकेट है यानी कि हम बहुत कुछ जानते हैं। नहीं, एक्चुअली आप कॉर्पोरेट सेक्टर के हिसाब से कुछ नहीं जानते हो, आपको वो सारी चीजें सीखनी पड़ेगी। अभी हम जो भी एजुकेशन सिस्टम भी अगर आप देखोगे, हम लोग जो भी कॉलेजेस में पढ़ते हैं, जो भी क्लास 10 में पढ़ते हैं, उसका एप्लीकेशन क्या आप अपने रियल लाइफ में यूज करते हो? नहीं, नहीं करते हो, क्योंकि हम लोग का जो सिलेबस स्टैंडर्ड है वो बहुत ही बैकडेटेड है, बहुत ही आउटडेटेड है। हम लोग को मॉडिफाई करना होगा, और मॉडिफाई क्या करना होगा, हम लोग को प्रैक्टिकल चीजों को सीखना होगा। और प्रैक्टिकल चीजें हमें कहां से सीखती हैं? प्रैक्टिकल चीजें हम लोग अपने लाइफ से सीखते हैं, काम को करके सीखते हैं, काम को देखकर सीखते हैं, ना कि हम लोग किताब के चार पन्नों को पढ़ के सीखते हैं। तो हम लोग को सीखना है, हम लोग को स्किल्स को गेन करना है करियर में ग्रोथ करने के लिए। तो करियर में आगे बढ़ने के लिए आपको एग्जाम, आपको इंटरव्यू क्रैक करना पड़ेगा, और इस इंटरव्यू को क्रैक करने के लिए आपको स्किल्स लानी पड़ेगी। तो आपके मन में ये आएगा कि कौन सी कौन सी स्किल्स है जो अभी के मार्केट में बहुत ज्यादा वैल्यूएबल है, जो आपको सीखना ही चाहिए। अगर आप वो नहीं सीखोगे तो आपको वैल्यू नहीं मिलेगा, कंपनी आपको सिलेक्ट नहीं करेगी। तो मैं आपको लिस्ट ऑफ वो सारे चीज बताता हूं अभी आपको, जो अगर आप सीख लोगे कहीं से भी। मैं ये नहीं बोलता हूं कि आपको यहीं से सीखना है, मैं ये नहीं बोलता हूं कि मैं जहां से आपको रिकमेंड करता हूं वहां से आपको सीखना है, मैं ये बोलता हूं कि आप कहीं से भी सीखो, लेकिन हाँ, आप ये देख लेना कि प्राइस जो आपसे लिया जा रहा है वो एक रीजनेबल हो, ये नहीं कि आपसे बहुत ज्यादा लिया जा रहा है। तो सब चीज आप देख लीजिएगा। तो चलिए पहले हम लोग कंटेंट के बारे में आपको बताते हैं कि कौन सी कौन सी स्किल्स है जो बहुत ज्यादा जरूरी है और कंपनी उसी को मांगती है। कंपनी फ्रेशर्स नहीं मांगती है अभी, कंपनी अभी रेडीमेड Engineers मांगती है जिसके पास सारे स्किल्स है, भले वो फ्रेशर है लेकिन उसे नॉलेज सब चीज की है। सबसे पहले यहाँ पे आता है, आप देख सकते हो यहाँ पे एस्टिमेशन। एस्टिमेशन के बिना आप कुछ नहीं कर पाओगे कंस्ट्रक्शन साइट में। कुछ भी आप करना है तो आपको एस्टिमेट करना ही करना पड़ेगा। कुछ कॉन्क्रीट मंगाना है साइट पे, आपको एस्टिमेट करना है। अगर आपको यहाँ पे शटर लगाना है, डोर लगाना है, आपको एस्टिमेट करना है। आपको पेंट करवाना है, एस्टिमेट करना है। प्लास्टर करवाना है, एस्टिमेट करना है। तो बिना एस्टिमेट के आप सिविल लाइन में एक कदम भी आगे नहीं बढ़ पाओगे। तो एस्टिमेट सबसे पहले हो गई। उसके बाद बार बेंडिंग शेड्यूल हो गया। बार बेंडिंग शेड्यूल के साथ बार बेंडिंग शेड्यूल एडवांस, यानी कि आपको एक्सेल में वो चीज करना आना चाहिए। देखिए मैनुअली अगर आप बार बेंडिंग शेड्यूल करोगे तो बहुत टाइम चला जाता है। वही चीज अगर आप सिस्टम में फेंक दोगे उसको, एक्सेल में करोगे तो चंद मिनटों में आपको वो काम, वो रिजल्ट दे देगा। और किसी हाई अथॉरिटी को भी अगर आपको शो करना पड़ता है रिजल्ट तो आप एक्सेल में ही शो करोगे। ये नहीं कि आप बहुत सारा बड़ा चौथा बना के जो ले गए, पोथा बना के ले गए, वो आप सबमिट कर दिए और दिखा दिए, तब तो जो हाई अथॉरिटी है वो गर्म हो जाएगा, क्योंकि उसके पास उतना वक्त नहीं है। आपको एक्सेल में करके समराइज करके उसको दिखाना पड़ेगा। तो बार बेंडिंग शेड्यूल में हम लोग स्टील का वेस्टेज जो होता है वो कंट्रोल करना सीखते हैं। स्टील को किस हिसाब से हम लोग कटिंग करें कि कम कम स्टील ही मेरा वेस्टेज हो और प्रॉपर जहां पे जितना लगना है वहां लग भी जाए। तो ये सारा वेस्टेज कंट्रोल हम लोग बार बेंडिंग शेड्यूल में सीखते हैं। उसके बाद आता है यहाँ पे quantity survey and rate analysis. ये देखिए, जब भी प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है ना तो सबसे पहला काम होता है क्वांटिटी सर्वेयर का कि वो पूरा प्रोजेक्ट का क्वांटिफाई करके बजट निकाल के पूरा एक बजट एक दे कि उसका खर्च कितना होने वाला है। और बड़ी बड़ी कंपनी क्या करती है ना कि लोन लेती है बड़ी बड़ी बैंकों से, तो उन लोग को तो सबसे पहले क्वांटिटी सर्वे करना ही पड़ेगा और वो चीज पहले बैंक को सबमिट करनी पड़ती है, तब जाके बैंक क्या करता है कि लोन आपको सबमिट करता है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, रेट एनालिसिस भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि रेट एनालिसिस के बिना कौन कितना रेट आपसे ले जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा। आप रेट एनालिसिस नहीं करोगे, मार्केट का यहाँ पे आप वेरीफाई नहीं करोगे कि किस चीज का कितना रेट है, तो कोई आपसे 100 रुपया बोलेगा तो क्या आप 100 रुपया दे दोगे? नहीं, आपको रेट एनालिसिस करना होगा as per DSR, daily schedule rate जो होती है उसके अनुसार सारी चीज आपको मार्केट वेरीफाई करना होगा कि मार्केट में रेट क्या चल रहा है, उसके बाद भी आप रेट फाइनलाइज करोगे। तो ये सब चीज हम लोग सीखते हैं रेट एनालिसिस में। उसके बाद बात आता है यहाँ पे बिलिंग एंड प्लानिंग का। आप काम तो करवा रहे हो लेकिन उसका बिलिंग तो आपको करना पड़ेगा ना, बिना बिलिंग के आप पैसा क्लेम नहीं कर पाओगे और पैसा नहीं आएगा तो आपका प्रोजेक्ट आगे नहीं बढ़ेगा। फिर उसी के साथ बिलिंग के साथ यहाँ पे आपको कॉन्ट्रैक्ट्स एंड टेंडरिंग में आपको आना चाहिए। फिर अगर आपको प्रैक्टिकल नॉलेज सब आती है लेकिन आपको सॉफ्टवेयर का नॉलेज नहीं है तो मुश्किल होता है आपको थोड़ा, क्योंकि बहुत वक्त ऐसा होता है कि आपके पास कोई नहीं है लेकिन आपको सॉफ्टवेयर को वहां पे यूज करना है। जैसे ऑटोकैड हो गया, ऑटोकैड अगर आपको नहीं आता है तो सिविल लाइन में आपको बहुत मुश्किलें आ सकती हैं, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि बहुत कुछ आपको ड्राइंग में प्रोवाइड नहीं किया रहता हार्ड कॉपी में, तो आपको रेफरेंस लेना पड़ता है सॉफ्ट कॉपी से। तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, ऑटोकैड का यूज करते हैं। और उसके बाद मैं आपको बताऊं तो प्लानिंग पार्ट में आपको माइक्रोसॉफ्ट प्रोजेक्ट का यूज करना ही पड़ेगा, क्योंकि जो प्रोजेक्ट आप कर रहे हो वो क्या डिले चल रहा है, क्योंकि जो क्लाइंट आपको दी है काम करने के लिए वो एक निर्धारित समय के लिए आपको प्रोजेक्ट दी है, यानी कि मुझे ये प्रोजेक्ट 2 साल में कंप्लीट कर देना है और उसी के अनुसार आपको क्या करना होगा, प्लानिंग करना होगा कि मैं पहले 2 महीने में ये खत्म कर दूंगा, उसके बाद वाले 4 महीने में ये खत्म कर दूंगा, करके आपको क्या करना है कि टारगेट रहता है कि 2 साल से पहले मैं खत्म करके दे दूं। तो इसके लिए आपको प्लानिंग करनी पड़ती है और ये सारा प्लानिंग आपका होता है माइक्रोसॉफ्ट प्रोजेक्ट में। तो ये सारे स्किल्स आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है और ये सारे स्किल्स आप सीख सकते हैं Civil Guruji के प्लेटफॉर्म से, जो कि एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रैक्टिकल और सॉफ्टवेयर स्किल्स दोनों ही एक ही प्लेटफॉर्म पे सिखा देता है। तो यहाँ पे आप ये सारे स्किल्स तो सीख ही सकते हो और जब ये सारे स्किल्स आप यहाँ से सीखोगे तो आपको कुछ एड ऑन बेनिफिट्स मिलती है जिसमें आप सीख सकते हो एक्स्ट्रा में रेविट आर्किटेक्चर हो गया, गूगल स्केचअप हो गया, 3ds Max हो गया, ईटैब्स हो गया, स्टैट प्रो हो गया, प्राइमावेरा हो गया, जो कि प्लानिंग का बहुत बड़ा एक सॉफ्टवेयर है। उसके बाद यहाँ पे रेज्यूम मेकिंग हो गया, आप पूरी तैयारी कर ली, आपको सब चीज आता है, लेकिन अगर आपका रिज्यूम दमदार नहीं है तो आप वहां पे क्या होता है कि बहुत हद तक आगे नहीं बढ़ पाओगे, क्योंकि वो आपका सबसे पहला इंप्रेशन होता है। वो बोलते हैं ना कि first impression is the last impression, तो सीवी आपकी सबसे फर्स्ट इंप्रेशन होती है। तो उसको भी कैसे प्रॉपर तरीके से आपको डिजाइन करना है आपके जॉब के अकॉर्डिंग, जिस जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग, वो सारी चीज भी आपको यहाँ पे सिखाए जाएंगे। साथ में यहाँ पे जॉब डिटेक्टिव कोर्स भी आपको फ्री में मिलता है, जिसमें आप टारगेट कर पाओगे कि किस तरीके से आपको जॉब ढूंढना है, किस तरीके से आपको जॉब के लिए अप्लाई करना है, क्योंकि सही तरीके से सही गाइडेंस के साथ आप नहीं करोगे तो हर जॉब को आप क्रैक नहीं कर पाओगे। तो उसके लिए भी एक स्पेशल स्किल्स आपके अंदर होनी चाहिए, तभी जाके आप जॉब को क्रैक कर सकते हो। तो अभी मैंने आपको जितना स्किल्स बताया ये सारे स्किल्स आप सीख सकते हो एट लिमिटेड कॉस्ट, बहुत ही रीजनेबल प्राइस में। आपको यहाँ पे नीचे नंबर दिख रहा होगा, इस नंबर पे आपको कॉल करना है और कॉल करके आपके जो भी डाउट्स है आप उनसे बात कर सकते हो। कोर्स के जितने भी प्राइजेस है वो सारे चीज आप वहां से पूछ सकते हो। तो कॉल नंबर है यहाँ पे 9111001234, इस पे आपको कॉल करना है और कॉल करके आपके जितने भी क्वेरी है कोर्स से रिलेटेड जो भी कुछ आपको पूछना है वो सारी चीज पूछ सकते हो। और कोर्स से रिलेटेड जितने भी यहाँ पे पीडीएफ्स अवेलेबल है, आपके जो भी डाउट्स है वो सारे क्लियर हो जाएंगे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको पीडीएफ मिल जाएगा, उस पीडीएफ को आप डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा और वहां से आप सारा चीज कोर्स के बारे में देख सकते हो। अगर आप जाके मार्केट में सर्वे करते हो तो अभी मैंने जितना कोर्स आपको बताया लगभग इसका 1.5 से 2 लाख रुपया पड़ जाएगा अगर किसी बड़े इंस्टीट्यूट से अगर आप इसको करते हो तो। लेकिन ये सारे चीज आपको यहाँ पे रीजनेबल प्राइस में, बहुत ही रीजनेबल प्राइस में आपको मिल जाएंगे। नंबर आपको यहाँ पे दिया हुआ है, इस नंबर पे आप कॉल करके एक बार पूछ लीजिए, आप बात कर लीजिए, जो भी डाउट है आप वहां से क्लियर करवा लीजिए। और जैसे आप यहाँ से कोर्स कंप्लीट करते हो आपको ISO certified certificate मिलता है जो कि ऑल ओवर इंडिया में वैलिड है। तो करियर में सक्सेस करने के लिए आपको किसी ना किसी का साथ होना ही चाहिए, इसीलिए Civil Guruji बोलते हैं कि कुछ करना है खास तो चलो हमारे साथ, सिविल की बात गुरुजी के साथ। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।